mptaas को लेकर एक सवाल आया था कि इसमें एक कमेंट था हमारे पास, विक्रम जी का कमेंट आया था कि आपका एडमिशन डेटा पोर्टल पर उपलब्ध नहीं है, ये प्रॉब्लम आ रही है। तो mptaas में जब आप स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म भरते हैं या mptaas के माध्यम से आप प्रोफाइल क्रिएट करते हैं, उसके बाद आप स्कॉलरशिप के लिए आवेदन करते हैं, तब ये एरर बहुत सारे लोगों को देखने को मिल रही होगी कि आपका एडमिशन डेटा पोर्टल पर उपलब्ध नहीं है। ये एरर क्यों आती है और इसका सोल्यूशन क्या होता है? ये इसलिए आती है क्योंकि कॉलेज की तरफ से आपका जो अपडेट होता है, जो डेटा अपडेट होता है, वो अभी पोर्टल पर अपडेट नहीं किया गया है। जैसे फर्स्ट ईयर को कोई स्टूडेंट है, फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एग्जाम देने के बाद वो पास हो गया, पास होने के बाद वो सेकेंड ईयर में चला गया। अब सेकेंड ईयर में गया तो कॉलेज वालों की जो काम रहता है, ये कॉलेज वालों को काम रहता है कि आपका डेटा ऑनलाइन पोर्टल पर अपलोड किया जाए, अपडेट किया जाए कि भैया आपका फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो गया, आप पास हो गए हो और अब आप सेकेंड ईयर में जा रहे हो। इसके आधार पर ये जो स्कॉलरशिप के फॉर्म सेकेंड ईयर के लिए या अगले आ, सत्र के लिए भरे जाते हैं, तो वहां पर आपका डेटा उस वेबसाइट से, उनके पोर्टल से लिया जाता है। तो जब वो जानकारी कॉलेज की तरफ से अपडेट नहीं की जाती है तो आपका डेटा mptaas की वेबसाइट पर भी दिखाई नहीं देता है। इस कारण से आपको ये एरर मैसेज दिखाई देता है कि आपका एडमिशन डेटा पोर्टल पर उपलब्ध नहीं किया गया है। अगर नया स्टूडेंट है तो एडमिशन डेटा की बात हो जाती है, अगर फर्स्ट ईयर के बाद सेकेंड ईयर पे जाता है तो उनका जो सेकेंड ईयर का डेटा है वो अपडेट नहीं होता, तब एरर आती है। तो इस एरर को, इस एरर का सॉल्यूशन ये है कि एक बार जाकर अपने कॉलेज में बात करें, डिपार्टमेंट में बात करें, वो आपका डेटा फॉरवर्ड करेंगे, या हो सकता है अभी उनका डेटा तैयार ना हो तो थोड़ी कुछ समय के लिए इंतजार कर लें, जब वो डेटा कॉलेज की तरफ से अपडेट कर दिया जाएगा आपकी ये एरर जो आ रही है वो भी दूर हो जाएगी। इसके लिए आपको एक बार कॉलेज वालों से संपर्क करना पड़ेगा।